C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है कक्षा साथ के सामाजिक विज्ञान पाठ्यक्रम के अंतरगत ध्वानी पाठ्य पुस्तक हमारे अतीत भाग दो. आईए अब सुनते हैं अध्याय छे का ध्वानी पाठ. शीर्शक है नगर, व्यापारी और शिल्पी जन. अब सुनते हैं पाठ. क्या यह एक मंदिर नगर था? या एक प्रशासनिक केंद्र. एक वानी जिक शहर, एक पत्तन अथ्वा किसी अन्य प्रकार कर शहर था. वस्तुतह कई नगर तो एक साथ अनेक प्रकार के थे. विए प्रशासनिक नगर तथा मंदिर नगर होने के साथ साथ वानिजिक कारेकलापों और शिल्प उत्पादन के केंदर भी थे इसी प्रिष्ट पर एक मांचित्र, मांचित्र संख्या एक और इस मांचित्र पर हम देख सकते हैं मध्धे और दक्षिन भारत में व्यापार और शिल्प कारी उत्पादन के कुछ प्रमुख केंदर इन केंद्रों का नाम आप इसमें देख सकते हैं और इसके द्वारा अनुमान लगा सकते हैं कि मध्धे और दक्षिन भारत में मुख्य रूप से व्यापार और शिल्पकारी उत्पादन के प्रमुख केंद्र कौन-कौन से थे। प्रिश्ट संख्या 76 अध्याए दो में आपने चोल वन्ष के बारे में पढ़ा आएए हम अपनी कलपना के घोड़े पर सवार होकर चोल राजाओं की राजधानी तंजावुर जैसा कि वह एक हजार वर्ष पहले था की यात्रा पर चलें। वर्ष में बारहों महिने बहने वाली कावेरी नदी इस सुंदर नगर के पास बहती है। अपने नाम को मंदिर की दिवार पर उतकीर्ण किया। मंदिर के भीतर एक विशाल शिवलिंग स्थापित है। इस मंदिर के अलावा नगर में अनेक राजमहल हैं जिनमें कई मंडप बने हुए हैं। राजा लोग इन मंडपों में अपना दर्वार लगाते हैं। नगर उन बाजारों की हलचल से भरा हुआ है जहां अनाज, मसालों, कपड़ों और आभुशनों की बिक्री हो रही है। नगर के लिए जल की आपूर्ती कुओं और तालाबों से होती है। तंजावर और उसके निकटवर्ती नगर उरैयूर के सालिय बुनकर मंदिर के उत्सव के लिए जंडे जंडियां बनाने का कपड़ा, राजा और अभिजात वर्ग के लिए पढ़िया सूती वस्त्र और जन साधरन के लिए मोटा सूती वस्त्र तयार कर रहे हैं। यहां से कुछ दूरी पर स्वामी मलाई में स्थपती अथ्वा मूर्तिकार उत्तम कांस्य मूर्तियां तथा लंबे, सुन्दर, घंटा धातू के दीप बना रहे हैं। मंदिर नगर और तीर्थ केंद्र तंजावर एक मंदिर नगर का भी उदाहरण है। मंदिर नगर नगरी करण का एक अत्यंत महत्तोपूर्ण प्रती रूप प्रस्तुत करते हैं। नगरी करण नगरों के विकास की प्रक्रिया है। मंदिर अक्सर समाज और अर्थव्यवस्था दोनों के लिए ही अत्यंत महत्तोपूर्ण होते थे। शासक, विभिन्न देवी देवताओं के प्रती अपना भक्ति भाव दर्शाने के लिए मंदिर बनाते थे। वे मंदिरों को भूमी एवं धन अनुदान में देते थे, जिनकी आय से धार्मिक अनुष्ठान, विधी विधान से संपन्न किये जाते थे। तीर्थियात्रियों तथा पुरोहित पंडितों को भोजन कराया जाता था, और परवोत्सव मनाये जाते थे। मंदिर के दर्शनार्थी भी दान दक्षिना दिया करते थे। इसी प्रिष्ट पर एक प्रशन का बॉक्स और आइए सुनते हैं कि प्रशन क्या है, ये प्रशन है, आपके मत में लोग तंजावुर को एक महान नगर क्यों मानते थे। प्रिष्ट संख्या 77 इस प्रिष्ट पर सबसे पहले एक बॉक्स और बॉक्स का शीर्षक है कांसा घंटा धातू और लुप्त मौम तक्नीक इसी बॉक्स पर एक बहुत ही सुन्दर मूर्ती का चित्र दिया हुआ है आईए सुनते हैं इसका वर्णन कांसा एक मिस्र धातू होती है जो तांबे और रांगे यानी तिन के मेल से बनती है घंटा धातू में रांगे का अनुपात किसी भी अन्य किस्म के कांसे से अधिक होता है यह घंटे जैसी ध्वनी उत्पन न करती है अध्याय दो में आप चोल कालीन कांसे मूर्तियों के बारे में देखेंगे ये लुप्त मौम तकनीक से बनाई जाती थी इस प्रविधी के अंतरगत सर्वप्रथम मौम की एक प्रतिमा बनाई जाती थी इसे चिकनी मिट्टी से पूरी तरह लीप कर सूखने के लिए छोड़ दिया जाता था जब वह पूरी तरह सूख जाती थी तो उसे गर्म किया जाता था और उसके मिट्टी के आवरण में एक छोटा सा छेद बनाकर उस छेद के रास्ते सारा पिघला हुआ मौम बाहर निकाल दिया जाता था फिर चिकनी मिट्टी के खाली सांचे में उसी छेद के रास्ते पिघली हुई धातू भर दी जाती थी जब वह धातू ठंडी होकर ठोस हो जाती थी तो चिकनी मिट्टी के आवरण को सावधानी पूरवक हटा दिया जाता था और उसमें से निकली प्रतिमा को साफ करके चमका दिया जाता था तो ये थी लुप्त मौम तकनीक एक प्रश्न आपके लिए आपके विचार से इस प्रविधी के प्रयोग के क्या-क्या लाब थे चित्र संख्या एक कवर्णन हम सुन चुके हैं ये एक कांसे मूर्ती है जिसमें कृष्न को नाग राक्षस कालिया को कावू करते दिखाया गया है आईए अब सुनते हैं पाठ मंदिर के करता-धरता मंदिर के धन को व्यापार एवं साहुकारी में लगाते थे शने-शने समय के साथ बड़ी संख्या में पुरोहित-पुजारी, कामगार, शिल्पी, व्यापारी आदी मंदिर तथा उसके दर्शनार्थियों एवं तीर स्यात्रियों की आवर्शक्ताओं को पूरा करने के लिए मंदिर के आसपास बस्ते गए। इस प्रकार मंदिर नगरों का विकास हुआ। इसी रीती से मंदिरों के चारों और अनेक नगरों का आविर्भाव हुआ। जैसे मध्य प्रदेश में भिल्ल स्वामीन यानी भीलिसा या विदिशा और गुजरात में सोमनाथ। कुछ अन्य महतोपूर्ण मंदिर नगर तमिलनाडु में कांचीपुरम तथा मदुरे और आंधर प्रदेश में तिरुपती हैं। तीर्थ स्थल भी धीरे धीरे नगरों के रूप में विकसित हो गए। उत्तर प्रदेश का व्रिंदावन, तमिलनाडु का तिरुवन्नमलाई ऐसे नगरों के दो उदाहरन हैं। राजस्थान का अजमेर बारहुई शताबदी में चवहान राजाओं की राजधानी था और आगे चल कर मुगलों के शासन में वह सूबा मुख्याले बन गया। यह नगर धार्मिक सह अस्तित्व का एक उत्कृष्ट उदाहरन प्रस्तुत करता है। सुप्रसिद सूफी संत ख्वाजा मुईदीन चिष्टी जिसका वर्णन अध्याए आठ में मिलेगा, यहां बारहुई शताबदी में बस गए थे। और उनके दर्शनार्थी एवं श्रधालू सभी पंथों और मतों के हुआ करते थे। अजमेर के पास ही पुषकर सरोवर है, जहां प्राची इनकाल से ही तीर्थी यात्री आते रहे हैं। प्रिष्ट संख्या 78 प्रिष्ट संख्या 78 में एक बॉक्स और उस बॉक्स में सबसे पहले एक प्रशन। और वो प्रशन है अपने जिले के नगरों की सूजी बनाएं और उनका प्रशास्निक केंद्रों, मंदिर नगरों एवं तीर्थ केंद्रों के रूप में वर्गी करण करें। अब आईए सुनते हैं पाठ। छोटे नगरों का संजाल आठवी शताब्दी से ही उप महाद्वीप में अनेक छोटे छोटे नगरों का संजाल सा बिछने लगा था। संभौता उनका प्रादुर्भाव पड़े बड़े गाउं से हुआ था। उनमें आमतोर पर एक मंडपिका जिसे बाद में मंडी कहा जाने लगा होती थी। जहां आस-पास के गाउं वाले अपनी उपज बेचने के लिए लाते थे। उनमें ऐसी गलियां थी जहां दुकाने और बाजार थे जिन्हें हट कहा जाता था। इन्हें बाद में हाट कहा जाने लगा किया करते थे। आसपास और दूर दराज के व्यापारी इन नगरों में स्थानिय उपज खरीदने और दूर वर्ती स्थानों के उत्पाद जैसे घोडे, नमक, कपूर, केसर, पान सुपारी और काली मिर्च जैसे मसाले बेचने के लिए आते थे। आम तोर पर कोई सामन्त यानि परवर्ती काल का जमीदार इन नगरों में या इनके आसपास किले बंदी कर महल बना लेता था। ऐसे सामन्त व्यापारियों, शिल्पकारों तथा उनके व्यापार की दुकानों पर कर लगाते थे। और कभी-कभी इन करों के संग्रहन का अधि था। ऐसे अधिकारों का उलेख अभी लेखों में किया गया है, जो आज भी पाए जाते हैं। इसी प्रिष्ट पर दाहिनी और एक चित्र है, चित्र संख्या तीन, और इस चित्र में लकडी पर नकाशी करते हुए एक कारीगर का चित्र है। और अब एक बॉक्स, बॉक् के अभी लेख का सारांश है, जिसमें वेश्टुल्क दिये गए हैं जो मंदिर प्राधिकारियों द्वारा वस्तूओं के रूप में वसूल किये जा सकते हैं। शक्कर और गुड, रंग, धागा, रुई, नारियल, नमक, सुपारी, मक्षन, तिल के तेल पर और कपड़े पर कर लगाये जाते थें। इसके अलावा ब्यापारियों पर धातू की चीज़ बेचने वालों, आसवकों, तेल, पशुचारे और अनाज के बोरों पर भी कर लगाये जाते थे। इन में से कुछ कर तो वस्तू रूप में और कुछ अन्य नकद रूप में वसूले जाते अब इसी बॉक्स में नीचे एक प्रश्न आज बाजार पर लगने वाले करों के बारे में कुछ और जानकारी प्राप्त करें पता लगाईए कि इन्हें कौन इकठा करता है और वे किस प्रकार वसूल किये जाते हैं और उनका प्रयोग किस काम के लिए होता है अब आएए सुनते हैं पाठ बड़े और छोटे व्यापारी व्यापारी कई प्रकार के हुआ करते थे उनमें बंजारे लोग भी शामिल थे जिनका वर्नन अध्याय साथ में मिलेगा कई व्यापारी विशेश रूप से घोड़ों के व्यापारी अपने संघ बनाते थे जिनका एक मुखिया होता था और वह मुखिया उनकी और से घोड़े खरीदने के इच्छुक योद्धाओं से बातचीत करता था क्योंकि व्यापारीयों को अनेक राज्जियों तथा जंगलों से होकर गुजरना पड़ता था इसलिए वे आम तौर पर काफिले बना कर एक साथ यात्रा करते थे और अपने हितों की रक्षा के लिए व्यापार संघ यानि गिल्ड बनाते थे प्रिष्ट संख्या अस्सी दक्षिन भारत में आठ्वी शताब्दी और परवर्ती काल में अनेक ऐसे संघ थे उनमें सबसे प्रसिद्ध मनी ग्रामम और नाना देशी थे ये व्यापार संघ प्रायद्वीप के भीतर और तक्षिन पूर्व एशिया तथा चीन के साथ भी दूर दूर तक व्यापार करते थे इनके अलावा चेटियार और मारवाडी ओस्वाल जैसे समुदाय भी थे जो आगे चल कर देश के प्रधान व्यापारी समुह बन गए पुजराती व्यापारियों में हिंदू बनिया और मुस्लिम बोहरा दोनों समुदाय शामिल थे वे दूर दूर तक लाल सागर के बंदरगाहों वा फारस की खाड़ी पूर्वी अफ्रिका, दक्षिन पूर्व एशिया तथा चीन से व्यापार करते थे वे इन पत्तनों में कपड़े और मसाले बेचते थे और बदले में अफ्रिका से सोना और हाथी दांत एवं दक्षिन पूर्व एशिया और चीन से मसाले, तिन, मिट्टी के नीले बरतन और चांदी लाते थे पश्चिमी तट के नगरों में अर्बी, फारसी, चीनी, यहुदी और सीरियाई ईसाई बस गए थे लाल सागर के बंदरगाहों में बेचे जाने वाले भारती ये मसाले और कपड़े इतालवी व्यापारियों द्वारा खरी दे जाते थे और वहां से वे उन्हें आगे यूरोपीय बाजारों में पहुचाते थे उनसे व्यापार में बहुत लाव होता था उश्ण कटी बंधी जलवाईयों में उगाये जाने वाले मसाले जिसमें काली मिर्च, दालचीनी, जाइफल, अर्सोंट इत्यादी हैं यूरोपीय व्यंजनों के महतोपूर्ण अंग बन गए थे और भारतीय सूती कपड़ा बहुत लुभावना होता था ये चीजें ही यूरोपीय ब्यापारियों को भारत तक खीज लाई समय के साथ साथ ब्यापार और नगरों का रूप किस प्रकार बदला इसके बारे में हम शीघर आगे सुनेंगे अगले प्रिष्ट पर जाने से पहले दो बॉक्स सबसे पहला बॉक्स इस प्रिष्ट में बाई तरफ है आईए सुनते हैं और ये एक प्रशन के साथ आरंभ होता है जैसा कि आप समझ सकते हैं इस काल के दौरान लोगों तथा माल का आना जाना लगा ही रहता था तो आपके विचार से इस आवाजाही का नगरों तथा गाओं के जन जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा होगा नगरों में रहने वाले कारीगरों की सूची बनाए इसी प्रिष्ट अस्सी पर नीचे एक दूसरा बॉक्स इसका शीर्षक है काबुल काबुल अपने पहाडी और विशम भूद रिश्य के साथ सोलहई शताब्दी से राजनीतिक और वानिजिक रिश्टी से महतोपूर्ण बन गया काबुल और कांधार सुप्रसिध रेशम मार्ग से जुड़े थे साथी घोडों का व्यापार भी मुख्य रूप से इसी मार्ग से होता था सत्रहवी शताब्दी में हीरों के एक साउदागर जों बैप्टिस्टे टैवर नियर ने अनुमान लगाया था की काबुल में घोडों का व्यापार प्रतिवर्ष तीस हजार रुपयों का होता था जो उन दिनों में एक बड़ी भारी रकम समझी जाती थी काबुल से मेवे, खजूर, गलीचे, रेशमी कपड़े और ताजे फल उंटों पर लाद कर लाए जाते थे और उप महद्वीब तथा अन्य भागों में बेचे जाते थे इनके अलावा घुलाम भी पिक्री के लिए लाए जाते थे प्रिष्ट संख्या 81 नगरों में शिल्प बीदर के शिल्पकार तांबे तथा चांदी में जडाई के काम के लिए इतने अधिक प्रसिद्ध थे कि इस शिल्पका नाम ही बीदर के नाम पर बीदरी पड़ गया पांचाल अथ्वा विश्व कर्म समुदाय जिसमें सुनार, कसेरे, लोहार, राजमिस्त्री और बढ़ाई शामिल थे मंदिरों के निर्माण के लिए आवश्यक थे इसके अलावा वे राजमहलों, बड़े-बड़े भवनों, तालाबों और जलाशयों के निर्माण में भी अपनी महत्वपूर्ण भूमी का अदा करते थे इसी प्रकार सालियार या कैकोलार जैसे बुनकर भी समुदाय बन गय थे और वे मंदिरों को भारी दान दक्षिना दिया करते थे वस्त्र निर्माण से संबंधित कुछ अन्यकार्य जैसे कपास को साफ करना, कातना और रंगना भी स्वतंत्र व्यावसाय बन गय थे जिनके लिए विशेशग्यता की आवश्यक्ता होती थी यहाँ पर एक चित्र है, चित्र संख्या चार और अब एक नजर डालते हैं, चित्र संख्या चार पर ये पीतल के इस मुम्बत्ती दान का काला आवरन का चित्र है साथी साथ एक चित्र और चित्र संख्या पाँच और इसमें शौल के बॉर्डर का चित्र दिखाया गया है प्रिष्ठ संख्या 82 सबसे उपर एक बॉक्स शहरों के बदलते हुए भाग्य कई शताब्दियों के लंबे समय में गुजरात के एहमदाबाद जैसे कुछ बड़े नगर बड़े व्यापारीक केंद्रों के रूप में विकसित हो गए लेकिन तंजाबूर जैसे कुछ अन्य नगर पहले की अपेक्षा विस्तार तथा महत्व की द्रिष्टी से स्थिकुड गए इसी काल में पश्चिम बंगाल में भागीरती नदी के तट पर स्थित मुर्शिदाबाद रेश्मी वस्त्रों के प्रमुख केंद्र के रूप में उभरा था यह 1704 इस्वी में पंगाल की राजधानी बन गया लेकिन इसी शताब्दी के दोरान उसका सितारा डूब गया क्योंकि वहां के बुनकर इंग्लेंड की मिलों से बनकर आए सस्ते कपड़े के साथ प्रतियोगिता में तिक नहीं सके अब सुनते हैं पाठ हमपी मसूली पटनम और सूरत नस्दीक से एक नजर हमपी की वास्तुकला का सौंदर्य हमपी नगर कृष्णा और तुंग भद्रा नदियों की घाटी में स्थित है यह नगर 1336 में स्थापित विजयन नगर सामराज्य का केंदर स्थल था हमपी के शांदार खंडहरों से पता चलता है कि उस शहर की किले बंदी उच्च कोटी की थी किले की दिवारों के निर्माण में कहीं भी गारे चूने जैसे किसी भी जोडने वाले मसाले का प्रयोग नहीं किया गया था और शिला खंडों को आपस में फसा कर गूथा गया था इसी प्रिष्ट पर चित्र संख्या छे और ये चित्र संख्या छे है हमपी के आहाते की तूटी हुई दिवार से पुर्ज का द्रिश्य प्रिष्ट संख्या तिरासी इस प्रिष्ट पर सबसे पहले एक बॉक्स और इसका शीर्षक है एक किला बंद नगर आए सुनते हैं एक पुर्टगाली यात्री डॉमिंगो पेज ने सोलहवी शताब्दी में हमपी नगर का वर्णन इस प्रकार से किया है आएए वर्णन को सुनते हैं गोवा से आने वाले लोग जिस प्रवेश द्वार से गुजरते हैं उस द्वार के भीतर राजा ने एक अत्यंत स्तुद्रिढ प्राचीर बद्ध नगर बसा रखा है जो दिवारों और बुर्जों से सुरक्षित है ये दिवारें अन्य नगरों की दिवारों जैसी नहीं है बलकि बहुत मजबूत राजगीरी का ऐसा नमुना है जो अन्य भागों में बहुत कम देखने को मिलेगा उसके भीतर इसी रीती से बनाए गए भावनों की अत्यंत सुन्दर कतारे हैं जिनकी छतें सपाट चप्टी है नीचे एक प्रशन आपके विचार से यही नगर किले बंद क्यों था इसी बॉक्स की दाहिनी और कुछ और विवरण हमें मिलता है आईए उस विवरण को विस्तार के लिए सुने अपने शासनकाल में विजय नगर के शासकों ने जलाशयों एवं नगरों के निर्माण में काफी रुची ली माल देवी नदी के उपर 1.37 किलो मिटर लंबे मिट्टी के बांध वाले अनंत राज सागर जलाशय का निर्माण हुआ कृष्ण देव राय ने दो पहाड़ियों के बीच एक विशाल प्रस्तर बांध का निर्माण विजय नगर के निकट एक विशाल जील के निर्माण के लिए किया जहां से जल को जल सेतू और नहरों द्वारा बगीचों और खेतों की सिचाई के लिए पहुँचाया जाता था इसी प्रिष्ट पर चित्र संख्या साथ और इस चित्र का शीर्षक है हमपी के बिठल मंदिर का पत्थर का बना रथ आईए अब सुनते हैं पार्थ हमपी की वास्तु कला विशिष्ट प्रकार की थी वहां के शाही भवनों में भव्वे मेहराब और गुमबद थे वहां स्तंभों वाले कई विशाल कक्ष थे जिनमें मूर्तियों को रखने के लिए आले बने हुए थे वहां सुनियोजित बाग बागीचे भी थे जिनमें कमल और तोडों की आकरिती वाले मूर्तिकला के नमूने थे पंद्रवी सोलवी शताब्दियों के अपने समरिद्धी काल में हमपी कई वानिजिक और सांस्कृतिक गतिविधियों से गुनजाय मान रहता था उन दिनों हमपी के बाजारों में मुस्लिम सौधागरों, चेटियों और पूर्तगालियों जैसे यूरोपिये व्यापारियों के एजेंटों का जमघट लगा रहता था मंदिर सांस्कृतिक गतिविधियों के केंद्र होते थे और देवदासियां विरूपाक्ष शिव मंदिर के अनेक स्तंभ वाले विशाल कक्षों में देवप्रतिमा, राजा तथा प्रजा जनों के सम्मक्ष निरित्य किया करती थी महानवमी पर्व जो आज दक्षिन में नौरात्री पर्व कहलाता है, उन दिनों में हम्पी में एक अत्यंत महत्वपून पर्व माना जाता था पुरा तत्व विदों ने उस महानवमी मंच को खोज निकाला है, जहां राजा अपने अतितियों का स्वागत सत्कार करता था और अधिनस्त व्यक्तियों से नजराने उपहार लिया करता था वहीं विराजमान होकर राजा, निरित्य एवं संगीत तथा मल युद्ध के कारेक्रम भी देखा करता था प्रिष्ट संख्या चावरासी 1565 में दक्कनी सुल्तानों, गोलकुंडा, बीजापूर, एहमद नगर, बरार और बीदर के शासकों के हाथों विजय नगर की पराजय के बाद हम्पी का विनाश हो गया सूरत पश्चिम का प्रवेश द्वार सूरत मुगलकाल में कैमबे, जो आज के खमबात में है और कुछ समय के पाद के एहमदाबाद के साथ साथ, गुजरात में पश्चिमी व्यापार का वानिज्य के इंदर बन गया सूरत और मुझ की खाड़ी से होकर पश्चिमी एशिया के साथ व्यापार करने के लिए मुख्य द्वार था सूरत को मक्का का प्रस्थान द्वार भी कहा जाता था, क्योंकि बहुत से हजियात्री, जहाज से यहीं से रवाना होते थे सूरत एक सर्वदेशिय नगर था, जहां सभी जातियों और धर्मों के लोग रहते थे सत्रहवी शताब्दी में वहां पुर्त गालियों, डचों और अंग्रेजों के कारखाने एवं माल गोदाम थे अंग्रेज इतिहासकार ओविंग्टन ने 1689 में सूरत बंदरगाह का वर्णन करते हुए लिखा है कि किसी भी वक्त पर भिन भिन देशों के आउसतन एक सव जहाज इस बंदरगाह पर लंगर डाले खड़े देखे जा सकते थे सूरत में ऐसी अनेक दुकाने थी जो सूती कपड़ा, ठोक और फुटकर कीमतों पर बेचती थी सूरत के वस्तर अपने सुनहरे गोटा किनारियों यानि जरी के लिए प्रसिद्ध थे और उनके लिए पश्चिम एशिया, अफ्रिका और योरोप में बाजार उपलब्ध थे राज्य ने विश्व के सभी भागों से नगर में आने वाले लोगों की आवर्शक्ताओं को पूरा करने के लिए अनेक विश्रामग्रिह बना रखे थे वहाँ भव्विभवन और असंखे मनुरंजक स्थल थे सूरत में काठियावाडी सेठों तथा महाजनों की बड़ी-बड़ी साहुकारी कमपनिया थी उलेखनिया है कि सूरत से जारी की गई हुंडियों को दूर दूर तक मिसर में काहिरा, इराक में बसरा और बेल्जियम में एंटवर्प के पाजारों में मान्यता प्राप्त थी इसी प्रिष्ट पर बाई तरफ दो बॉक्स और इसमें दो विशेश शब्दों का अर्थ बताया गया है सबसे पहला है वानिजे केंद्र, इसका अर्थ है एक ऐसा स्थान जहां विभिन उत्पादन केंद्रों से आने वाला माल खरीदा और बेचा जाता है दूसरा शब्द है हुंडी, हुंडी का अर्थ एक ऐसा दस्तावेज जिसमें एक व्यक्ति द्वारा जमा कराई गई रकम दर्ज रहती है हुंडी को कहीं अन्यत्र प्रस्तुत करके जमा की गई राशी प्राप्त की जा सकती है प्रिष्ट संख्या पचासी किन्तु 17 शताबदी के अंतिम वर्षों में सूरत का भी अधपतन प्रारंभ हो गया इसके कई कारण थे मुगल सामराज्य के पतन के कारण बाजारों तथा उत्पादक्ता की हानी पुर्तगालियों द्वारा समुद्री मार्गों पर नियंत्रण और बंबई जो वर्तमान में मुंबई है से प्रतिसपरधा जहां 1668 में अंग्रेजी इस्ट इंडिया कंपनी ने अपना मुख्याले स्थापित कर लिया था आज सूरत एक महतोपूर्ण वानिजिक केंद्र है जोखिम भरा दौर मसूली पत्टनम के लिए चुनोती मसूली पत्टनम या मचली पत्टनम नगर कृष्णा नदी के डेल्टा पर स्थित है सत्रमी शताब्दी में यह भिन्न भिन्न प्रकार की गतिविधियों का नगर था हॉलेंड और इंगलेंड दोनों देशों की इस्ट इंडिया कंपनीयों ने मसूली पत्टनम पर नियंत्रन प्राप्त करने का प्रयत्न किया क्योंकि तब तक वह आंधर तट का सबसे महतोपूर्ण पत्तन बन गया था मसूली पत्टनम का किला हॉलेंड वासियों ने बनाया था इस प्रिष्ट पर अब एक बॉक्स और बॉक्स का शिर्शक है मच्वारों का एक गरीब नगर। सुनते हैं वर्णन। अंग्रेजी इस्ट इंडिया कंपनी के एक गुमाश्ते विलियम मैथवर्ड ने 1620 इसवी में इन शब्दों में मसूली पतनम का वर्णन किया था। यह गोल कुंडा का मुख्य पतन है जहां परंपूज इस्ट इंडिया कंपनी अपना एजेंट रखती है। यह एक छोटा नगर है पर घना बसा हुआ बिना किसी चार दिवारी के और खराब तरीके से बना हुआ। नहीं यह अच्छी जगा स्थित है। इसके सभी जलसरोत खारे पानी के हैं। पहले यह एक गरीब मच्छुआरा नगर था। आगे चलकर यहां जहाजों के लिए लंगर डालने की सुविधा हो गई। जिस से व्यापारी लोग यहां रहने लगे। और चुँकि हमारे तथा हॉलेंड के निवासी यहां इस तट पर आते जाते रहते हैं यह उनके लिए निवास की विवस्था करता है। अब एक प्रश्ण यहां पर आपके लिए और प्रश्ण है अंग्रेजों और हॉलेंड वासीों ने मसूली पटनम में अपनी बस्तियां बसाने का निड़ने क्यों लिया। और आएए अब समझते हैं एक शब्द का अर्थ। शब्द है गुमाश्ता। इसका अर्थ है यूरोपिये ट्रेडिंग कंपनी की व्यापारिक गतिविधियों के प्राभारी अधिकारी। अब सुनते हैं पाठ। गोलकुंडा के कुत्ब शाही शासकों ने कपड़ों, मसालों और अन्य चीजों की विक्री पर शाही एकाधिकार लागू किया। जिसे से की वहां का व्यापार पूरी तरह इस्ट इंडिया कंपनी के हाथों में ना चला जाए। प्रिष्ट संख्या 86 विभिन व्यापारी समुहों, गोलकुंडा के कुलीन वर्गों, फार्सी सौधागरों, तेलुगु, कॉमटी चेट्टियार और यूरोपिय व्यापारियों ने नगर को घनी आबादी वाला और सम्रिध्धी शाली बना दिया। जब मुगलों ने गोलकुंडा तक अपनी शक्ती बढ़ा ली, तो उनके प्रतिनिधी सुवेदार मीर जुमला ने, जो की स्वयम एक सौधागर था, पॉलेंड वासियों और अंग्रेजों को आपस में भीडाना शुरू कर दिया। 1686 और 87 में मुगल बादशाह औरंग जेब ने गोलकुंडा को मुगल सामराज्ये में मिला लिया। अब यूरोपिये कंपनियों के सामने अन्य विकल्प ढूनने की समस्या आखड़ी हुई। कंपनी की नई नीती के अंतरगत केवल इतना ही परियाप्त नहीं था कि पत्तन भीत्री प्रदेश के उत्पादन केंद्रों के साथ संबंध बनाये रखें। बलकि इस बात की भी आवशिक्ता महसूस की गई कि कंपनी के नए केंद्र एक साथ राजनीतिक, प्रशासनिक तथा वानिजिक भूमिकाएं भी अदा करें। जब कंपनी के व्यापारी बंबई या वर्तमान मुंबई कलकत्ता जो आज वर्तमान कोलकाता है और मदरास जो उन दिनों चिन नहीं था चले गए तब मसूली पत्तनम अपने व्यापार और सम्रिध्धी दोनों ही खो बैठा और अठार्वी शताबदी के दोरान उसका आज वह एक छोटे से जीर्ण शीर्ण नगर से अधिक कुछ नहीं है नए नगर और व्यापारी सोलवी और सत्रवी शताबदियों में योरोप के देश व्यापारीक उद्देशियों से मसालों और कपणों की तलाश में लगे हुए थे जो योरोप और पश्चिमी एशिया दोनों जगह लोकप्रिये हो गए थे अंग्रेजों, हॉलेंड वासियों और फ्रांसीसियों ने पूर्व में अपनी वानिजिक गतिविधियों का विस्तार करने के लिए अपनी अपनी इस्ट इंडिया कंपनी बनाई प्रारंभ में तो मुल्ला अब्दुलगफूर और वीरजी वोरा जैसे कुछ बड़े भारती व्यापारियों ने जिनके पास बड़ी संख्या में जहाज थे उनका मुकाबला किया किन्तु योरोपिय कंपनियों ने समुद्री व्यापार पर अपना नियंतर्ण स्थापित करने के लिए अपनी नौ शक्ती का प्रयोग किया और भारती व्यापारियों को अपने एजेंट के रूप में कार्य करने के लिए मजबूर कर दिया अंतता अंग्रेज उप महाद्वीप में सर्वाधिक सफल वानिजिक एवं राजनीतिक शक्ती के रूप में उभर कर साबित हो गए वस्त्रों जैसी वस्तुओं की मांग में तेजी आजाने से अधिकाधिक लोगों ने कताई, बुनाई, धुलाई, रंगाई, आधी का धंधा अपना लिया इससे इन शिल्पों का बहुत विस्तार हुआ भारती वस्त्रों के रंग रूप और डिजाइन अधिकाधिक परिश्कृत होते चरे गए, किन्तु इस काल में शिल्प कारों की स्वतंत्रता घटने लगी शिल्पी जन पेशगी की प्रणाली पर काम करने लगे, जिसका अर्थ यह था कि उन्हों ने जिन यूरोपिये एजेंटों से पहले ही पेशगी ले ली थी, उन्हीं के लिए उन्हें कपड़ा बुनना होता था अब बुनकरों को अपना कपड़ा या बुनाई के नमुने बेजने की स्वतंत्रता नहीं थी, उन्हें तो कम्पनी के एजेंटों द्वारा निर्धारित डिजाइन के कपड़े उन्हीं की मांग के अनुसार बनाने पड़ते थे अठारवी शताबदी में बंबई, कलकत्ता और मदरास नगरों का उदै हुआ, जो आज प्रमुख महानगर हैं शिल्प और वानिज्जे में बड़े बड़े परिवर्तन आये, जब बुनकर जैसे कारीगर तथा सौधागर यूरोपिय कम्पनियों द्वारा इन नए नगरों में स्थापित प्लैक टाउंस में स्थान अंतरित हो गए ब्लैक यानि देसी ब्यापारियों और शिल्प कारों को इन ब्लैक टाउंस में सीमित कर दिया गया, जबकि गोरे शासकों ने मदरास में पोर्ट सेंट जॉर्ज और कलकत्ता में पोर्ट सेंट विलियम की शांदार कोठियों में अपने आवास बनाए अठार्वी शताब्दी में शिल्प कलाओं तथा वानिज्य की कहानी हम अगले वर्ष पढ़ेंगे इसी प्रिष्ट पर, प्रिष्ट 87 पर नीचे एक चित्र और ये चित्र है प्रारंभिक 19 वी शताब्दी में बंबई की एक सड़क का प्रिष्ट संख्या 88 एक बॉक्स और इसका शीर्षक है वासको डिगामा और क्रिस्टोफर कोलम्बस इसी बॉक्स में चित्र संख्या 9 है और इसमें वासको डिगामा का चित्र दिया हुआ है सुनते हैं विवर्ण पंद्रहुई शताब्दी में यूरोपिय नाविकों द्वारा समुद्री मार्ग खोजने के अभूत पूर्व कारिय किये गए उनमें से अनेक नाविक भारतिय उप महाद्वीव तक पहुँचने का मार्ग खोजने और मसाले प्राप्त करने की इच्छा से प्रिरित थे पूर्टगाली नाविक वास्को डिगामा अटलांटिक महासागर के साथ साथ यात्रा करते हुए केप आफ गुड होप से निकल कर और हिंद महासागर को पार करके भारत पहुचा उसे अपनी पहली यात्रा को पूरा करने में एक वर्ष से भी अधिक समय लगा वह 1498 में काली कट पहुचा और अगले वर्ष पूर्टगाल की राजधानी लिस्बंद लोट गया इस समुद्री यात्रा के दोरान उसके चार में से दो जहाज नश्ट हो गए और 117 यात्रियों में से केवल 54 ही जीवित वचे इन प्रत्यक्ष खत्रों के बावजूद जो मार्ग खोले या खोजे गए वे अत्यंत लावकारी सिध्ध हुए और उसके बाद तो अंग्रेज, हॉलेंड वासी और फ्रांसीसी नाविकों ने भी उसका अनुसरण करना प्रारंभ कर दिया भारत पहुचने के लिए समुदरी मार्गों की खोज का एक अन्यसू परिनाम निकला, जिसकी किसी को आशा नहीं थी एक इटली वासी क्रिस्टोफर कोलंबस ने भारत पहुचने का मार्ग खोजने के लिए अटलांटिक महासागर को पार करके पश्चिम की और यात्रा करने का निश्चे किया उसका सोचना था कि चुकि पृत्वी गोल है, इसलिए वह पश्चिम की और से भी भारत पहुच सकता है वह 1492 में वेस्ट इंडीज के तट पर पहुचा वेस्ट इंडीज का नाम इसी भांती के कारण पड़ा उसके पीछे स्पेन और पुर्तगाल के नाविक और विजेता भी वहां आते रहे और उन्होंने मध्धे और दक्षिनी अमेरिका के पड़े बड़े भागों को अपने कब्जे में कर लिया और अकसर उन प्रदेशों की पहले वाली बस्तियों को नश्ट कर दिया कल्पना करें आप 17 शतादी में सूरत से पश्चिमी एशिया की यात्रा करने की योजना बना रहे हैं इस संबंध में आप कैसी तैयारी करेंगे प्रिष्ट संख्या 89 फिर से याद करें एक रिक्त स्थानों की पूर्ती करें कर राज राजेश्वर मंदिर खाली स्थान में बनाया गया था ख अजमेर सूफी संत खाली स्थान से संबंधित है ग हम पी खाली स्थान सामराज्य की राजधानी थी ग हॉलेंड वासियों ने आंधर प्रदेश में खाली स्थान पर अपनी बस्ती बसाई 2. बताएं क्या सही है और क्या गलत ख हम राज-राजेश्वर मंदिर के मूर्तिकार या स्थपती का नाम एक शिलालेक से जानते हैं ख सौदागर लोग काफिलों में यात्रा करने की बजाए अकेले यात्रा करना अधिक पसंद करते थे ग, काबुल हाथियों के व्यापार का मुख्य केंद्र था ग, सूरत बंगाल की खाड़ी पर स्थित एक महतोपूर्ण व्यापारिक पत्तन था तीन, तंजावुर नगर को जल की आपूर्ती कैसे की जाती थी चार, मदरास जैसे बड़े नगरों में स्थित ब्लैक टाउंस में काउन रहता था इसी प्रिष्ट पर कुछ शब्द हैं जिनको बीज शब्द कहा गया है और ये शब्द वो हैं जिन शब्दों का इस्तिमाल इस अध्याय में किया गया है आईए सुनते हैं बीज शब्द मंदिर नगर नगरी करण विश्व कर्मा वानिज केंद्र ब्लैक टाउं प्रिष्ट संख्या नब्बे आईए समझें पांच आपके विचार से मंदिरों के आसपास नगर क्यों विकसित हुए छे मंदिरों के निर्मान तथा उनके रख रखाओ के लिए शिल्पी जन कितने महतोपूर्ण थे साथ लोग दूर दूर के देशों प्रदेशों से सूरत क्यों आते थे आठ कलकत्ता जैसे नगरों में शिल्प उत्पादन तंजावर जैसे नगरों के शिल्प उत्पादन से किस प्रकार भिन्न था आईए विचार करें नौ इस अध्याय में वर्णित किसी एक नगर की तुलना आप अपने परिचित किसी गस्बे या गाउं से करें क्या तोनों के बीच कोई समानता या अंतर है दस सौदागरों को किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ता था आपके विचार से क्या वैसी कुछ समस्याओं आज भी बनी हुई है आईए करके देखें ग्यारह तंजावर या हमपी के वास्तु शिल्प के बारे में कुछ और जानकारी प्राप्त करें और उन नगरों के मंदिरों तथा अन्य भावनों के चित्रों की सहायता से एक स्क्रैप बुक तयार करें बारह किसी वर्तमान तीर्थ स्थान का पता लगाएं बताएं कि लोग वहां क्यों जाते हैं और वहां क्या करते हैं क्या उस केंद्र के आसपास दुकाने हैं और वहां क्या खरीदा और बेचा जाता है यहा сторон अध्याय छे समाप्थ हुआ अभी आप सुन रहे थे सामाजीक विज्ञान पाठे क्रम के अंतरग्यत ध्वनी पाठे पुस्तक हमारे अतीत भाग दो का छट्मा अध्याय शीशक था नगर व्यापारी और शिल्पी जन वाचन्स्वर अजीत होरो निर्माण सहयोग शानु मुक्सीम निर्माण वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती CIET NCERT नई दिल्ली भारत